हेलो फ्रेंड्स, hanvi channel में आप सभी का स्वागत है। आज मैं एक नई वीडियो लेके आई हूँ। आज मैं आप सभी को अपने आलू के खेत दिखाती हूँ, जहाँ पे आलू की खुदाई चल रही है। और आप देख सकते हैं मौसम बहुत ही अच्छा हो रहा है, तो मैंने इसे रिकॉर्ड कर लिया। आप देख सकते हैं यहाँ पे आलू की खुदाई चल रही है। आ, सर्दियों के मौसम में हर सब्जी में आलू डलता है, चाहे वो आलू गोभी हो, आलू मेथी हो, आलू पालक, आलू गाजर, गाजर आलू मटर, जो भी सब्जियाँ होती हैं लगभग सी सब्जियों में आलू डलता है। और सब्जी सब्जी के अलावा रायता भी बनता है आलू का, और इसकी हलवा भी बनता है जो बहुत ही टेस्टी लगता है। मैंने उसकी वीडियो भी आप सभी के साथ शेयर की है आलू के हलवे की, आप देख सकते हैं। और हमारे हरियाणा में इसी तरह से आलू को खोदा जाता है। और ये भी है कि जो छोटे किसान होते हैं वो इसी तरह हाथों से ज़्यादातर काम करते हैं, और जो बड़े किसान होते हैं उनके पास भरपूर मात्रा में साधन होते हैं, आलू खोदने की मशीन होती है। लेकिन जो छोटे किसान होते हैं वो इसी तरह से आलू खोदते हैं। आलू उगाने में बहुत ही मेहनत लगती है और ये सर्दियों के मौसम में इसकी खुदाई होती है, क्योंकि आलू की ज़्यादा ज़रूरत सर्दियों में होती है। इसकी तासीर गर्म होती है तो इसे ज़्यादातर सर्दियों में ही खाया जाता है। वैसे तो ये बारह मास खाया जाता है, लेकिन ज़्यादा सर्दियों के मौसम में खाया जाता है। आप देख सकते हैं ये पूरा खेत आलू का है और इसमें बहुत ही ज़्यादा आलू हुए हैं। इस बार बहुत ही अच्छे आलू बैठे हैं। और जब ये मिट्टी आलू के ऊपर से सूख जाएगी तब इन्हें बोरियों में भर दिया जाएगा और ये जो पत्ते हैं इन्हें यहीं पे छोड़ दिया जाएगा ताकि ये अपने आप खाद का रूप ले लेंगे कुछ समय बाद, और ज़मीन में ही इनका खाद लग जाएगा, जिससे कि हमें दवाइयों और खाद के पैसे की बचत होगी। इन्हें जलाया नहीं जाएगा, जलाने से प्रदूषण होता है और इस तरह खेत में छोड़ने से आ, कुछ समय के बाद इनका खाद बन जाता है, जो फसल के लिए बहुत ही अच्छा होता है। पत्तों का बहुत ही अच्छा खाद बनता है। आपने नहीं देखा तो आप यूट्यूब पे सर्च कर सकते हैं कि पत्तों का खाद कैसे बनाया जाता है। और ये देखिए, ये आलू हमने कुछ खोद लिए हैं और कुछ बाकी है, धीरे-धीरे इनको भी खोद लिया जाएगा। और आलू उगाने में बहुत ही मेहनत लगती है। आलू को बोया जाता है, फिर उसका खरपतवार को निकाला जाता है और मिट्टी चढ़ाई जाती है ताकि जो आलू है वो अच्छा बैठे। आ, मोटा बैठे। और आप देख सकते हैं चारों तरफ एकदम हरियाली ही हरियाली है। मुझे आ, यहाँ का जो व्यू होता है वो बहुत ही अच्छा लगता है, एकदम शांति होती है। और हमारे यहाँ पे है ना लगभग सी सारी फसलें होती हैं, क्योंकि यहाँ की मिट्टी अच्छी है, मीठा पानी है यहाँ पे। जितना मीठा पानी होगा और मिट्टी अच्छी होगी, सारी फसल खूब अच्छे से होती है। हमारे यहाँ पे बहुत ही अच्छा पानी है तो फसल भी लगभग सारी उग जाती है, जितनी भी फसलें होती हैं। और यदि आपको मेरी इसी तरह की और वीडियो देखनी है तो आप मुझे कमेंट में बताइए, मैं आपके साथ ऐसी और वीडियो शेयर करूँगी। और यदि आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि मेरी आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय समय पे मिल सके। और यहाँ पे देखिए ये पूरा खेत आलू का है और बहुत ही अच्छी धूप निकली हुई है। आ, ये जो मौसम है ये बहुत ही अच्छा है हरियाणा में इस समय, न ज़्यादा गर्मी है और ना ही ज़्यादा सर्दी है। और ये देखिए यहाँ पे सूरज ढल रहा है और कितना अच्छा लग रहा है, चारों तरफ हरियाली हरियाली। और ये हमारे मौसमी का बाग है जिसमें नए पत्ते आने स्टार्ट हो गए और फ्लावर आने स्टार्ट हो चुके हैं। कुछ दिनों में इनमें फल लगेंगे और एकदम।